नमस्कार, जय हिंद, भारत माता की जय। मैं हूं Barunbabul और आपने देखना शुरू कर दिया है GS news live anchor chat. GS news के LIVE ANCHOR CHAT में जुड़ रहे सभी पाठकों, दर्शकों, श्रोताओं का मैं Barunbabul हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आइए सर्वप्रथम दे दें कुछ वक्त ताकि सभी पाठक जुड़ जाएं। इसके बाद हम बातचीत शुरू करेंगे और आगे लेकर चलेंगे। आप लोगों से एक मेरा निवेदन होगा कि आज जैसे ही आप हमारे इस एंकर चैट में जुड़ें, अपने नाम और स्थान जरूर लिखें कि आप कहां से जुड़ रहे हैं, यानी आप किस स्थान से मुझे देख पा रहे हैं। अपना नाम के साथ अपने जगह के बारे में जरूर बताएं। पहला कमेंट आ चुका है टॉप फैन परशुराम यादव का, जय हिंद सर, जय हिंद। रंजीत कुमार सिंह जुड़ रहे हैं, हाय। और लोगों के जुड़ने का ये पहले कुछ वक्त दे दें, इसके बाद हम बातचीत करेंगे। तो बिहार की नदियां इस बार उफान पर है और जो वर्तमान में स्थिति है, न सिर्फ बाढ़ आने को तैयार है, बल्कि न सिर्फ बाढ़ आने को तैयार है, बल्कि बाढ़ के साथ साथ तबाही भी आ रहा है। और पहले से जो बरसात का गंदा पानी है ना, वह भी तैयार है। महामारी लाने के लिए वह भी तैयार है। जितने लोग जुड़ते जा रहे हैं सबों का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आप लोगों से एक मैं निवेदन करता हूं कि जितने लोग जुड़ रहे हैं ना, अपने स्थान के बारे में जरूर लिखें नाम के साथ कि आप हमें कहां से देख पा रहे हैं। इससे हमें भी पता चलेगा कि आप किस किस जगह से हमसे जुड़े हुए हैं। जो जहां से जुड़ रहे हैं वो जरूर लिखेंगे। आज भी हमारे साथ कोई गेस्ट नहीं है, हम आपसे ही बातचीत करने के लिए आए हैं, क्योंकि इस LIVE ANCHOR CHAT का नाम ही एंकर चैट, यानी एंकर से आप बातचीत करें। जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं सबों का हार्दिक। आशीष आचार्य लिखते हैं, आशीष आचार्य नौगछिया, बहुत बहुत धन्यवाद, टॉप फैन है पेज के। विजय कुमार लिखते हैं जय हिंद, जय हिंद आपको। सोनू कुमार शर्मा जुड़ चुके हैं, लिखते हैं नमस्कार वरुण जी, नमस्कार। लालू खान लिखते हैं जामा मस्जिद रोड नौगछिया वार्ड नंबर 16, लालू खान, शुक्रिया लालू जी। अमित झा जुड़ चुके हैं, लिखते हैं good evening Babul ji, good evening भाई। और अमित कुमार लिखते हैं मिथुन कुमार जी, धन्यवाद। आइए सर्वप्रथम कुछ वक्त दे दें पाठकों के लिए जो, ताकि सभी लोग जुड़ जाएं। इसके बाद आपके साथ बातचीत शुरू करेंगे। बालकृष्ण कुमार लिखते हैं सर जी सर मैं पकरा से हूं, बालकृष्ण कुमार शर्मा, शुक्रिया, धन्यवाद।
बालकृष्ण जी पट, पकरा से जुड़ते हैं प्रत्येक दिन। और आज का भी मुद्दा वही ताजा तरीन मुद्दा है जो जिस पर हम लोग कल चर्चा कर रहे थे। वरुण जी, सोनू कुमार शर्मा लिखते हैं, हम तेतरी के रहने वाले हैं, भागलपुर में रहते हैं, शुक्रिया। अमित कुमार बोरवा से जुड़ रहे हैं हमारे साथ। आज सब पाठकों को भी पता चलेगा कि उनका, उनके साथ जो बैठकर गप्पे हाँकता है वो कहाँ कहाँ से है। और नीलेश कुमार लिखते हैं, नीलेश महदीपुर पसराहा खगड़िया, वाह, शानदार नीलेश जी। रंजीत कुमार सिंह लिखते हैं, बैसी जहांगीरपुर, शुक्रिया, धन्यवाद। सड़क बहुत खराब है रंजीत जी, अपने गाँव के और आने जाने वाले सड़कों के बारे में भी जरा चर्चा कीजिएगा, जरा कमेंट जरूर कीजिएगा, उसके बाद चर्चा शुरू करेंगे। स्थिति सड़कों की बेहद खराब है। कुमार चंदन जी जुड़ते हैं खगड़ा से, रंजीत कुमार सिंह बैसी जहांगीरपुर से, धन्यवाद सबों को। आज अपने नाम के साथ शहर और स्थान और गांव का नाम लिखें, कम से कम मुझे भी पता चले और जितने लोग जुड़ते हैं ना उनको भी पता चले कि उनके साथी जो ANCHOR CHAT में आते हैं वो कहां कहां से हैं। बैसी का चर्चा कीजिए सर बहुत जी। एमडी मुजाहिद जुड़े हुए हैं, शुक्रिया। विनीत सिंह धोनी लिखते हैं रंगरा से हैं भाई, thank you. तो बैसी जहांगीरपुर की चर्चा कर दें तो बैसी जहांगीरपुर के बारे में मैं बता दूं कि बैसी जहांगीरपुर जो एक, एक खूबसूरत अंग है नौगछिया का, और बरसात आने के साथ ही जहां जाने का जो रास्ता है। अच्छा, पवन कुमार यादव लिखते हैं sir good evening sir, Noida UP से, शुक्रिया, धन्यवाद पवन जी, क्या हाल है, ठीक ठाक है, शुक्रिया। संजय झा लिखते हैं इवनिंग जी, जी गुड इवनिंग संजय झा जी। चंचल सिंह लिखते हैं गुरुग्राम नगरा से, शुक्रिया चंचल सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद। विनीत सिंह धोनी लिखते हैं रंगरा के बारे में भी बोलिए, एकदम रंगरा के बारे में भी बोलेंगे भाई निश्चित रूप से। सादरी शेख लिखते हैं ओके thank you. तो जहांगीरपुर बैसी एक बहुत ही खूबसूरत सा गांव है, लेकिन जैसे कहते हैं ना उत्तराखंड सबसे खूबसूरत है, सबसे ज्यादा आपदा आती है, उसी तरह का हाल है जहांगीरपुर बैसी का। जहांगीरपुर हो कि मधुसूदनपुर बैसी हो, बैसी का जो क्षेत्र है जो रंगरा प्रखंड में आता है, सबसे दुखद बात है कि बरसात के बाद से ही शहर से गांव जाने में हालत पछता हो जाता है। अब ऐसी स्थिति हो जाती है कि चार चक्का वाहन, यहां तक कि एम्बुलेंस भी अच्छी तरीके से, अच्छे तरीके से गांव प्रवेश नहीं कर पाता है, जिससे बहुत लोगों को दिक्कत होती है।
सोनू कुमार शर्मा लिखते हैं, वरुण जी हम ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन जिला अध्यक्ष हैं, भागलपुर सीपीआई यूथ से, धन्यवाद। और एमडी मुजाहिद लिखते हैं, बैसी में कोसी बहुत तेज कटाव कर रहा है सर जी। देखिए, कटाव निरोधी कार्य करवाया गया था, हालाँकि ग्रामीणों का उसमें आरोप है कि निश्चित रूप से उस तरह का कार्य नहीं कराया गया जिधर जितना जरूरी है। और आनंद राज लिखते हैं खगड़ा से, शुक्रिया आनंद राज जी, खगड़ा से जुड़ते हैं। और भी जिस जिस जगह से लोग जुड़ रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए। फिर आज बात करेंगे आपके साथ कि बाढ़ आने को तैयार है, जिला प्रशासन प्रशासन की ओर से तैयारी समाचार पत्रों में है, लेकिन क्या आपकी तैयारी है क्या? जो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में है वो तो पहले से डर संभल के रहते हैं, लेकिन जो लोग सूखे स्थान पर रहते हैं उन्हें भी, उनकी भी बहुत ज्यादा जरूरत है मदद के लिए। इसीलिए मैं आप लोगों से एक अनुरोध भी करता हूं कि निश्चित रूप से वैसे लोग जो सक्षम हैं मदद करने के लिए या सक्षम नहीं भी हैं, अगर आप निश्चित रूप से किसी की मदद कर सकते हैं तो आप तैयार रहिए, क्योंकि बाढ़ की विभीषिका आ रही है। बिहार में बाढ़ आ रही है और पानी का जो सैलाब है वह काफी तेज है। वर्तमान में बहुत गंभीर स्थिति नहीं है, लेकिन स्थिति तक पहुँचने की भी प्रबल संभावना है। इसलिए बाढ़ के लिए आप तैयारी शुरू कर दें। आज सबसे पहले जितने लोग ANCHOR CHAT में जुड़ रहे हैं, मैं आप लोगों से अनुरोध कर रहा हूं कि जितने लोग भी मुझे ANCHOR CHAT में देख रहे हैं, निश्चित रूप से अपने नाम के साथ अपने जगह के बारे में जरूर लिखें कि आप हमको यहां से देख पा रहे हैं। बीरबल कुमार लिख रहे हैं, क्या लिखे हैं, कलबलिया डुमरिया, क्या बात। देखिए सब अलग अलग जगह से हैं भाई, जितने लोग जुड़े हुए हैं ना, देख लीजिए आपके पड़ोसी कहां कहां के हैं। इसलिए तो आज मैंने कहा है कि सभी लोग अपना नाम और गांव का नाम लिख दें। सचिन जी लिखते हैं भवानीपुर से, क्या बात। तो बाढ़ को लेकर क्या तैयारी है, क्या रणनीति है आपकी, जरा आप भी बताइए कमेंट बॉक्स में, और हम भी आपसे चर्चा करने के लिए तैयार हैं। क्या बात है, पवन कुमार यादव लिखते हैं कि सर GS NEWS मैं मुंबई से लाइव देखता रहता हूं, शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद प्रवन पवन जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपको। वाह, जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं सबों का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मुद्दा हमारे पास बिल्कुल तैयार है। तो शहर से जब गांव की तरफ आते हैं तो गांव प्रवेश करने के साथ ही पता चल जाता है कि बरसात का पानी गांव के सड़कों पर फंसा हुआ है, गड्ढे में फंसा है, नाले में फंसा है और निश्चित रूप से काफी बदबू कर रहा है, लेकिन ध्यान किसी का नहीं जा रहा है। एक दूसरा खतरा जो आने को तैयार है वह है बाढ़ का। तो क्या इस बार बाढ़ संक्रमण फिर से फैलाएगी? आज यही मुद्दा है चर्चा बात करने का कि संक्रमण को क्या तैयार है क्षेत्र, संक्रमण के लिए क्या क्षेत्र तैयार है? इसी मुद्दा पर आपके साथ बात करेंगे। जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं सबों का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत है सबों का। तो चलिए अब आपके कमेंट पढ़ना और सवाल की चर्चा करना हम शुरू करते हैं। बहुत लोग लिखते जा रहे हैं। कुमार बीरबल लिखते हैं रामनगर बिनटोली से, शुक्रिया। सोनू जी चौधरी जी मरवा बीहपुर से देख रहे हैं, शुक्रिया, धन्यवाद सोनू कुमार चौधरी जी। पवन कुमार लिखते हैं नमस्ते, नमस्ते भाई। और कन्हैया कुमार लिखते हैं सिंधिया मकनपुर से, शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद सिंधिया मकनपुर से। आशीष आचार्य लिखते हैं कि GS news one of the best news channel for local news, heartiest thanks, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। तो चलिए अब शुरू करें चर्चा। बान्हिला बान्हिला सतुआ मिर्चाई, बांधिला अरचाय अचार मिरचाई सतुआ, करब अब बाढ़ पर चर्चा। बान्हिला प्याज सतुआ मिर्चा, करेला अब बाढ़ के चर्चा। बाढ़ के चर्चा में महामारी अइथौं, बहुते लोगों के बीमार करी देथौं। सुनीला भैया कहनवा, सुनीला भैया कहनमा, आबि रहल छौ बाढ़ के महीनामा। सुनी ले बहिना, सुनी ले बहिना कहनवा, आबि रहल छौ बाढ़ के महीनवा, बाढ़ में चारों तरफ पानी जे होतो, आ पानी से सबके नानी याद अइथौ, सांप कीड़ा के होथौ भरमार हो, सांप कीड़ा के होथौ भरमार हो, हो भैया मानो कहनवा, बाढ़ के अइलै महीनवा, हो भैया सुनो कहनवा, अरे मानो कहनवा। ये कोई गीत है ही नहीं, ये एक दर्द बयां करता हुआ एक एहसास है। तो चलिए, बाढ़ की स्थिति तो है, हम इस पर भी चर्चा करेंगे। जरा अगर आपका क्षेत्र बाढ़ से है तो जरा कमेंट बॉक्स में निश्चित रूप से लिख दीजिए, जरा मैं भी जानूं और हमारे ANCHOR CHAT के लोग भी जानें कि वो कहां-कहां के लिए तैयारी करें कि इस गांव में अगर जरूरत होगी तो हम पहुंचेंगे। आनंद राज खगड़ा से जी बिल्कुल धन्यवाद। जितने लोग जुड़ते जा रहे हैं, अगर किन्हीं का छूट जाए तो मैं आप लोगों से एक निवेदन करता हूं कि निश्चित रूप से, अरे भैया नानी याद ओकरा आबै छै जे ढेर होशियार बनै छै ओकरा से। तो निश्चित रूप से मैं आप लोगों से एक निवेदन करता हूं कि हमारे मुद्दे पर आप भी अपने बारे में लिखिए। अगर आपको लगता है कि जो है अगर हमारा क्षेत्र भी बाढ़ग्रस्त है तो जरा लिख दीजिए कमेंट बॉक्स से। सब लोग गाने पर, अरे भाई इसे गुनगुनाए हो आप लोग तो पूछे पकड़ लेते हैं हम मर्द हैं। चलिए, बहुत लोग लिखते जा रहे हैं, निश्चित रूप से बहुत बहुत धन्यवाद। अरे ऐसे जुबां पर आ गया, कोई रचना और कोई गीत नहीं है, लिख देंगे किसी दिन। स्थिति बयां थोड़ी सी करने के लिए उसमें आना पड़ता है। बहुत बहुत धन्यवाद जितने लोग लिखते जा रहे हैं। पता है, आज मैं एक पाठक से मिला जो LIVE ANCHOR CHAT में जुड़ते हैं, अमित झा जी अभी भी जुड़े हुए हैं। अमित जी ने बहुत अच्छी बात कही। अमित जी ने कहा कि वरुण जी, अलग-अलग जगह से लोग जुड़ते हैं, लेकिन पता नहीं इतना प्यार हो गया है ना कि लगता है कि एक ही जगह बैठकर सब गप करते हैं। लगता है कि जैसे मचान पर सब बैठे हुए हैं और सब आपस में गप कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। सचमुच पूछिए तो मेरा भी मन प्रसन्न हो गया। काम करने का अंदाजा कई गुना बढ़ जाता है, एकदम आत्मविश्वास बढ़ जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को जिस तरह से आप लोग प्यार मोहब्बत देते हैं। नीलेश जी तो बहुत दूर से जुड़ते हैं वहां, निश्चित रूप से मुंबई सबसे लोग देख रहे हैं। हम लोग बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र से हैं जी, निश्चित रूप से। जैसे लिखिएगा गांव शहर का नाम, करेंगे उस पर चर्चा। नीलेश जी लिखते हैं, आप ये अंगिका में बोले ना, बहुत सुंदर रचना की है। <laughs> स्थिति अच्छी नहीं है। और आशीष आचार्य लिखते हैं, भैया इस सॉन्ग को रिलीज कब करें? भाई इस सॉन्ग है ही नहीं। अरे एक एक्चुअली एक गाना है, मैं आप लोगों को गुनगुना के सुना दूं। LIVE ANCHOR CHAT है तो गप करने के लिए ना आए हो तो गप्पे ना करेंगे। हाँ? एक तो गाना है बहुत खूबसूरत सा, मैं आप लोगों को सुना दूं। वो गाना है कि दारू ने पिया हो भैया, बहुत अच्छा बच्ची लोग गाती थी किलकारी में कि दारू ने पिया हो भैया, केना करभो कमैया, छोड़ी दहोई रबैया, छोड़ी दहोई रबैया, केना कटथौ समैया। उसी पर हम गा दिए कि बाढ़ के अलै समैया, सुनीला हो हमर भैया, बाढ़ के अलो समैया, सुनीला हमर भैया, बाढ़ के पानी से चारों तरफ रहथौं, बीचों में घर आरू चारों चारों ओर नदी बनी जैथौं, निकलथौं निकलथौं फूफू कीड़ा मकोड़ा, सुनीला हो भैया बात मोरा, बाढ़ के अलै समैया, बाढ़ के अलै महीना, सुनुला भैया कहीं ना कहीं ना। सुनीला कि निश्चित रूप से फिर उस तैयारी करना है। आज मैं कुछ क्षेत्र का कन्याकुमारी गर्दा उड़ा दिए मर्दे आप। <laughs> अरे भाई आप लोगों से बात करने के लिए आए हैं हो, अब गोप्य नहीं करने दीजिएगा। अरे भाई ये इंटरव्यू नहीं है, मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूं कि यह इंटरव्यू नहीं है। जो इंटरव्यू देखने के लिए आते हैं वो ये नहीं है। जिस दिन कोई गेस्ट आते हैं ना, उनसे बातचीत करते हैं हो। अरे पांच आदमी बैठी का गप सप कर लो, वहां छिके। चलिए अब हम चर्चा करेंगे बिना टॉपिक बिना टॉपिक करें, बिना दूसरे टॉपिक के। जो लोग लिख रहे हैं कमेंट, आपके भी कमेंट पढ़ेंगे, आप घबराइएगा मत। अच्छा, वेदही इलेक्ट्रॉनिक्स जुड़ते हैं बेली रोड पटना से, शुक्रिया। कैसन बा हो वेदही इलेक्ट्रॉनिक्स के आईडी से जो है, कैसन बा, सब ठीक बा ना? अरे बिहार में बाहर है मर्दे, हमरा बाढ़ वाला इलाका से नेताजी फरार हैं। जरा मिलेंगे पटना में तो कह दीजिएगा कि बिहार का कुछ जिला का स्थिति बहुत खराब है, रोड सब पर वर्षा का पानी फंसा हुआ है, अब बहुत बदबे बदबू देता है मर्दे, जाने में बहुत दिक्कत है गांव भाई। पीछे में कीड़ा मकोड़ा से भरा हुआ पानी, गंदा पानी है, रोडे पर गड्ढा है, घरे का नाला का पानी बहा रहा है मर्दे, गांव का लोग और उसमें गंदगी फैला रहा है, तो बाढ़ आ जाएगा तो जाने न जाएगा हो। जरा सा कहिएगा पटना में अगर मंत्री जी सुनेंगे तो कि बड़ा खराब स्थिति है क्षेत्र का।
अच्छा वेद इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं, ठीक है ठीक है भाई। चलिए, जितने लोग जुड़ते जा रहे आपके भी कमेंट लेंगे। तो ये मनोरंजन के लिए गीत गा लेते हैं, गीत गाने के लिए नहीं आते हैं सरकार। तो चलिए, अब सबसे पहले हम चर्चा करें कि बाढ़ का, देखिए, चार जो जिला है अभी वर्तमान में, जो हमारे पास जिस तरह हमने रिपोर्ट आप लोगों के बीच में साझा करना चाहता हूं, चार जिला है जिसमें कि बाढ़ पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ने का है वर्तमान में, जिसमें से एक हमारा भागलपुर जिला है। सबों को पता है कि भागलपुर जिले में गंगा और कोसी दोनों जगह का पानी है, और दोनों का पानी मिलता है कहां? अरे संगम में। संगम है ना है हो, एक ठो पुल है गाड़ी वाला, एक पुल ट्रेन वाला, वही ना गंगा और कोसी का पानी मिलता है। अब बताइए तो कहां का है, कहां का हम चर्चा कर रहे हैं? तो बाढ़ का पानी आ रहा है और काफी मात्रा में पानी है, तो निश्चित रूप से अपनी और गांव की तैयारी शुरू कर दें। सबसे पहले तो जो बाढ़, जी कुर्सेला, क्या बात है नीलेश जी, बहुत तरह की जानकारी रखते हैं कुर्सेला में, जी बिल्कुल पुल से दिखता है। तो सबसे पहली जो बात है कि आप बाढ़ से पहले तैयारी किए हैं या नहीं। देखिए, तैयारी इस बार आपको दो चीजों के लिए करना होगा। सबसे पहले आपको, अच्छा बेदही इलेक्ट्रॉनिक मेरा घर भागलपुर है, शुक्रिया, धन्यवाद, बहुत अच्छा। तो सबसे पहले आप दो तैयारी कर लीजिए बाढ़ के पहले। एक, आप कहां रहेंगे, आप क्या खाएंगे और आप क्या करेंगे, पहला नंबर। और दूसरा कि आपके साथ साथ जो परिवार का लोग है ना, और जानवर है, वो कहां रहेगा, वो क्या खाएगा, उसके लिए भी जरा सोच लीजिए, क्योंकि सरकार नहीं सोचेगी, सोचना आपको है। सरकार इस पर अभी सोचने के लिए तैयार नहीं है। इसीलिए आप सबसे पहले तो ये तैयार हो जाइए कि बाढ़ में आपको करना क्या है। देखिए, सबसे दुखद दृश्य कटाव क्षेत्र का है। कटाव जो है, शुभो जी जुड़े हुए टॉप फैन है नहीं, हमारे पेज के सबसे एकदम एक्टिव यूजर में से हैं, निश्चित रूप से बने रहेंगे, आपके कमेंट भी लेंगे, आप जाइएगा मत, कमेंट लेंगे आपका, बस ये चर्चा कर दे। तो बाढ़ में तो सबसे पहले तो अपनी तैयारी कीजिए, दूसरा अपने परिवार के और मवेशियों का तैयारी कर लीजिए कि उसे लेकर कहां जाएंगे। और जो बाढ़ग्रस्त के लोग नहीं है ना श्रीमान, आप भी तैयारी कर लीजिए कि आप उसे मदद कैसे करेंगे। पता है आपको, प्रत्येक साल बाढ़ में सड़क दुर्घटनाएं भी बहुत ज्यादा होती है।
पिछले वर्ष तो मैंने एक दो घटना का भी जिक्र किया था। बाढ़ के समय में जो है बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, सड़क के किनारे लोग रहते हैं पॉलिथीन टांग कर, वाहन दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं, कई बार गाड़ियां घुस जाती है उनके उस तंबू में। तो ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि जिनका जिनका घर बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में नहीं है, जो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र के लोग नहीं हैं, वो उनके मुसीबत में काम आने के लिए तैयारी शुरू कर दें कि आप उन्हें किस तरह मदद कर पाएंगे। ये बहुत ज्यादा जरूरी है। इस पर शायद कोई चर्चा करे ना करे, हम आपके साथ चर्चा करेंगे। दोनों लोग तैयार रहें और मैं भी तैयार हूं कि मैं आपको अगर कोई मदद पहुंचा सकूं। आज मैं आपको कह रहा हूं कि आप निश्चित रूप से लिखिए कि आप कहां से जुड़ रहे हैं, ताकि जो कमेंट बॉक्स में हमारे लोग देख रहे हैं वह निश्चित रूप से जान सके कि फलाना गांव के लोग फलाना जगह हैं। अगर आपको मुसीबत आए ना तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी आपके लिए कुछ काम कर सके, क्योंकि विगत से देखा जा रहा है एक दर्जन से अधिक मामले, खास करके जो लापता होता है, गुम होता है, अपहरित हो जाता है या फिर नहीं मिलता है, खो जाता है, ऐसे लोग, ऐसे बच्चों को सोशल मीडिया बिल्कुल मिला देता है। कई कई लोग जो बिछुड़ जाते हैं ट्रेन में या बस से या कहीं स्टेशन पर उतर जाते हैं, उनको भी सोशल मीडिया जोड़ रहा है, उनको भी खोज के दे देता है, निकाल वो भी मिल लेता है। तो निश्चित रूप से यह बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप जरूर लिखें कि आप कहां से जुड़े हैं। अगर आप बाढ़ग्रस्त क्षेत्र से हैं तो लिखिए, इसमें शर्म की कोई बात नहीं है श्रीमान, शर्म की इसमें कोई बात नहीं है। आप लिखिए कि मैं बाढ़ग्रस्त क्षेत्र से हूं। मैं अभी लिख रहा हूं कि मैं नौगछिया से हूं और नौगछिया हमारा बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है, इसलिए अगर किस कभी किसी की जरूरत होगी तो हम जरूर खोजेंगे, या हम कभी परेशान होंगे तो आप जरूर उन्हें खोजेंगे। आपके कमेंट है ना, वो भी ले लेता हूं, जितने लोग जुड़े हुए हैं। ये तो बहुत लोगों को लगेगा कि भैया गप करने में भूल गए, हमरा तो कमेंटे नहीं लेते हैं आप। बहुत लोगों का कंप्लेन आए, बताएंगे कि भाभी जी नाराज हो गई, बोली हम भैया के नाम से कमेंट करते हैं तो नहीं लेते हैं। सॉरी, हमने कहा कि ऐसा तो नहीं है। बोले निश्चित रूप से कमेंट तो हम सबका एक्सेप्ट करते हैं। आप लोगों से निवेदन, अगर एक बार मैं नहीं पढ़ पाऊं तो निश्चित रूप से आप दोबारा लिख दिया कीजिए। बहुत दिक्कत होती है जब किन्हीं का कंप्लेन आता है, शिकायत आता है, दुख होता है बहुत।
एमडी मुजाहिद कहते हैं एक बार आप आइए बरसी देखने के लिए। आएँगे सर, निश्चित रूप से आएँगे एमडी मुजाहिद जी, और आपको जानकारी देकर आएँगे। और बेदही इलेक्ट्रॉनिक्स पटना से हैं जी, बिल्कुल। कन्हैया कुमार कहते हैं नानी याद आई था, मतलब उनके लिए हो जो नानी याद आई था, मतलब मैं उनको नहीं कहा, मैंने कहा कि कुछ लोग इसमें जो है ना बहुत अपने आप को हीरो समझते हैं, उनको तो याद निश्चित रूप से आ जाता है अपने आप को। और जो सचिन जी लिखते हैं super song sir ji, thank you. और गुजरात से देख रहे हैं वरुण जी, रुदल पासवान, अरे वाह वाह वाह, केम छो रुदल पासवान जी, केम छो, मजा में छो ना भाई सब, मोटा भाई सब ठीक ठीक तो मैं उतना अच्छा गुजराती तो मैं जानता हूँ, पर दो चार लाइन जानता हूँ। मजा में छो ना रुदल पासवान जी, गुजरात में छो तुम्ही को। राहुल मालाकार जो लिखते हैं स्पीकिंग मस्त है सर आपका, शुक्रिया, हृदय से धन्यवाद भाई Rahul Malakar ji. Kumar Birbal nice song, thank you. Ranjeet Kumar शुक्रिया। शैलेश कुमार लिखते हैं वाह शुक्रिया। कन्हैया कुमार, अरे आप तो गायक भी हैं तो हम जानते नहीं थे, बहुत बहुत धन्यवाद। अरे भाई हम गायक नहीं हैं, हम सिर्फ माहौल बनाने के लिए गुनगुना दिए। Sachin Kumar Yadav nice song, thank you. वाह क्या बात है सर, thank you. Lalu का लिखते हैं बाढ़ कब तक आएगा, कौन सा महीना में आएगा, प्लीज बता दें, हम लोग अलर्ट। हे भैया, बाढ़ कोनो दुरागमन वाली कन्या नहीं है जिनका पंडित जी दिन देख देंगे तब कन्या आएगी। बाढ़ आने का तीन ही महीना समय है भैया, और जुलाई अगस्त सितंबर, ज्यादातर जून, आधे जून, आधे जून से शुरू होता है महीना, तो तो जून जुलाई अगस्त ले लीजिए, आधे जून से बस। और राहुल मालाका लिखते हैं गुड इवनिंग सर, खरीक से हूं, शुक्रिया। आशीष आचार्य जी शुक्रिया, धन्यवाद। कन्हैया कुमार कहते हैं कि नदी की तली से गाद निकालकर बाँध पर दे दिया जाए तो बाढ़ नहीं आएगा, लेकिन हाँ ऐसा करने से लुटेरे की हर साल की कमाई चली जाएगी, इसलिए वे लोग ऐसा। गाद पर कभी कोई चर्चा ही नहीं करता कन्हैया जी। कन्हैया कुमार जी, हम लोग तो दो, दो तीन दिन से चर्चा कर रहे हैं, कोई बाढ़ पर कोई चर्चा करने के लिए ही नहीं है तैयार। अब एमडी मुजाहिद लिखता है कि काम चल रहा है धीरे धीरे कोसी में कटाव का, लेकिन रुक नहीं रहा। कुमार बीरबल कहते हैं रामनगर बिंटोली से हैं। Pawan Kumar Yadav thank you. Sonu Kumar Chaudhary ji Madwa Bihpur से देख रहे हैं, कैसा नए मड़वा बीहपुर, वहां जो है बाबा ब्रजलेश्वर नाथ तैयार, हम यहीं से उनका उनको प्रणाम करते हैं। सावन का समय रहता था, क्या खूबसूरत था मड़वा का हो, हम भी जाते थे, लगता था मिनी देवघर है वो। हमारा एक गाना का भी एल्बम है मड़वा पर, चलो है भौजी मड़वा के मेला, यूट्यूब पर है, मिल जाएगा आपको। मड़वा का जो है लुक ही चला गया है। सावन में तो भोले बाबा वहां भी विराजमान रहते हैं, लेकिन पता नहीं ये ग्रहण कभी कोरोना जाए ताकि सब कुछ सामान हो पाए।
शैलेश कुमार रंगरा से जुड़ते हैं, शुक्रिया शैलेश कुमार जी। कन्हैया कुमार सिंधिया मकनपुर से जी, अच्छा अपना पड़ोसी हैं कन्हैया कुमार जी, धन्यवाद बहुत बहुत। और नीलेश कुमार लिखते हैं कि नौगछिया मक्खा तकिया न्यू एनईसी भवन के पीछे कचरा बाजार का डंपिंग तो वर्षा का पानी शहर का जमा ही है। देखिए वो जो कचरा डंपिंग जोन बनाया है ना, वो एक नदी है और वो है खिरने नदी। उसके बारे में अगर आपको ज्यादा जाना है ना तो GS NEWS पर जाकर देखिए, फेसबुक यूट्यूब पर। वो नौगछिया का एक सबसे खूबसूरत नदी है और वो एक ऐसा है कि जहां बारह महीना पानी रहता है। उसको नगर पंचायत, पहले अब तो नगर परिषद हो गया, वो जो है उसको उसमें कचरा गिरा गिरा के गिरा गिरा के उसको कूड़ा डंपिंग जोन बना दिया। पवन यादव के सर GS NEWS मुंबई से लाइव देखता हूं जी, बिल्कुल। सचिन जी भवानीपुर, अच्छा सचिन जी भवानीपुर से हैं, धन्यवाद। सोनू कुमार चौधरी शुक्रिया। बीरबल जी शुक्रिया। कैलाश चौधरी रामनगर। और मुजाहिद कहते हैं एक बार बैसी आएंगे, आएंगे वो। आशीष आचार्य लिखते हैं कि बैसी के रोड पर बरसात में धान भी उपजाया जा सकता है। क्या बात है, वाह। कहते हैं कि ये सिर्फ बैसी के रोड का हाल नहीं है आशीष आचार्य जी। ऐसे अभी लिखेंगे कमेंट में, बहुत सारे हमारे लोग हैं जो लिखेंगे कि ऐसा बहुत सारा गांव का रास्ता है जहां बरसात के दिन में अगर धान लगा दिया जाए तो एक दो मन धान हो जाएगा। मर्दे हम जानते हैं ना, एक दो मन धान हो जाएगा। ऐसा ऐसा गांव का सड़क और गड्ढा और नाला जैसा बना हुआ है कि नहीं भरोसा हो रहा है तो लगवा के देखिए। अ, मनन राजपूत जुड़ते हैं गुरुग्राम नगर से जी, बिल्कुल नगर से बहुत बहुत धन्यवाद। और एमडी मुजाहिद लिखते हैं बैसी में कोसी बहुत तेज कटाव हो रहा है जी, बिल्कुल। और विनीत सिंह धोनी लिखते हैं रंगरा के बारे में भी बोलिए। अरे रंगरा के बारे में भी बोलेंगे कि रंगरा में भी बरसात आने के बाद रंगरा का जो है रंग बदल देता है और निश्चित रूप से पूरा कीचड़ कीचड़ हो जाता है। और विनीत सिंह धोनी जी बिल्कुल। चंचल सिंह लिखते हैं गुरुग्राम नगर से शुक्रिया। संजय झा जी गुड इवनिंग नमस्कार। Pawan Yadav good evening Noida UP जी बिल्कुल। और बहुत लोगों बहुत अलग अलग जगह से जुड़ रहे हैं और निश्चित रूप से आपके भी कमेंट हमारे पास आ रहे हैं। और नीलेश जी लिखते हैं भेज दीजिए लिंक का, लिंक का देख लीजिएगा भाई। वैदिक इलेक्ट्रॉनिक लिखते हैं एनएचएससी भागलपुर, एनएचएससी पर निश्चित, एनएचएससी की तो दुर्दशा पर हम लोग चर्चा करते करते थक गए, लेकिन किन्हीं पर एक प्रतिशत भी रैंक तक नहीं कहते हैं, कुछ होता ही नहीं है। पता नहीं क्या हाल है कि हाईवे के बारे में कोई बात ही नहीं।
और उस पर कोई चार्ज ही नहीं करता है। समझ में नहीं आ रहा कोई भी आदमी बात ही नहीं करना चाहता है। सुनू कुमार शर्मा लिखते हैं कि वर्तमान सरकार गंगा सफ़ाई के नाम पर जो योजना चला रही है, कब तक गंगा सफ़ाई होगा? अब आप भी देखिए। कब तक गंगा सफ़ाई पर लूट होगा? यही चीज़ तो मैं चाहता हूँ कि अभी के युवा, वर्तमान के समय के लोग इस पर जुड़े, पूछें। क्यों नहीं पूछेंगे वो सवाल? हम्म? निश्चित रूप से मुद्दा उठाइए, उस पर बोलिए, उस पर बोलना है, एकदम बोलना है, एक मिनट उसमें कोई डर भय नहीं रखना है। और सुबोध यादव लिखते हैं, बिहार में जब तक रोज़गार मेला लगेगा, कब तक रोज़गार मेला लगेगा? देखते नहीं है कैसा रोज़गार में रोज़गार सब आता है, सारा इंश्योरेंस कंपनी का रहता है। तो चलिए, आप लोगों का कमेंट आ रहा है, निश्चित रूप से वीडियो को शेयर भी कर दें। इसके बाद बहुत लोगों की बहुत सारी प्रतिक्रिया आ रही है, शानदार, सुबोध जी सब तो लिखते जा रहे हैं। चलिए, एक साथ कमेंट आता है बहुत लोगों के, हम कमेंट अगर छूट जाता है ना, सचमुच पूछिए तो मुझे भी बहुत दुख होता है।
तो बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, सबों का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। और बहुत सारे लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है, बहुत अच्छे अच्छे प्रतिक्रिया लिख रहे हैं, अमित झा जी भी लिखते हैं और बिल्कुल जवाब देने के लिए तैयार हैं और निश्चित रूप से हम चर्चा करने के लिए भी आपके साथ तैयार हैं और आप भी बिल्कुल खुलकर लिखें। जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, आपके ही कमेंट पढ़ने के कारण थोड़ा सा उसमें समय देना पड़ता है मुझे और आप भी समझते हैं उसी के कारण। नीलेश को सबों के कमेंट पढ़ेंगे हम। नीलेश जी कहते हैं कि पहले का आदमी बोलता था कि गंगा में डुबकी लगाओ पाप माफ हो जाएगा, बट अब तो गंगा का नाम पर जितने लूटना है लूट लो, अब डर भय से खत्म। क्या बात है। सतीश कुमार लिखते हैं कि सर गोताखोर को भी परमानेंट कीजिए सर। गोताखोर की नौकरी के बारे में ही नहीं पता है कि गोताखोर है कहां, कहां है। गोताखोर की ड्यूटी लगाई जाती है तो आप निश्चित रूप से जब वहाँ लोग पहुँचे ना, प्रेस के लोग पहुँचे, वहाँ लोगों रहे तो उनको बताइए। बहुत लोगों को तो पता ही नहीं चलता है कि गोताखोर भी हैं। कल नारायणपुर में तो नहीं नजर आए कोई, नारायणपुर के मामले पर तो मैं खुद देख रहा था, वहाँ तो कोई रहते तो वो तो ग्रामीण लोगों ने ही बचाया। आपकी जरूरत है भाई, बाढ़ के समय आप ही की जरूरत है। क्या करूं, कमेंट पूरा उल्टा पुल्टा हो जा रहा है और मैं आपसे बात करने लगता हूं तो कुछ कमेंट छूट जाता है और कमेंट देखता हूं तो बात नहीं कर पाता हूं, तो इसलिए थोड़ा सा मिलाकर मैं चल रहा हूं। आप बिल्कुल। और सोनी कुमारी जुड़ चुकी हैं, लिखते हैं good evening sir, good evening. इसके अलावा जो लोग भी जुड़े हुए तो बीच बीच में इंटरनेट को लेकर काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। बीरबल कुमार कहते हैं कि भाई आर के सानू कहते हैं आपका लिंक दो दिन से नहीं आ रहा है, पता नहीं क्यों नहीं आ रहा है, लिंक तो जा रहा है सबों को, बस कमेंट में नहीं एक साथ पढ़ पा रहा हूँ। कुमार बीरबल कहते हैं हम हैं गोताखोर, हमको मौका दीजिए ना। निश्चित रूप से आपको भी मौका मिलेगा और लोगों को यह जानकारी निश्चित रूप से दें कि आप गोताखोर हैं और जब इमरजेंसी में लोगों को जरूरत हो तो निश्चित रूप से लोग आपको खोजें। हमारे कमेंट बॉक्स में भी आप नंबर अपना लिखकर पोस्ट कर सकते हैं। जो स्थानीय लोग होंगे वो आपका नंबर निश्चित रूप से सेव करके रखेंगे, जिन्हें जरूरत होगी जब गोताखोरों की, वो निश्चित रूप से गोताखोर को संपर्क करेंगे। बहुत लोगों का कमेंट डिस्प्ले बहुत लेट से होता है, जिसके कारण मैं इस डिस्प्ले पर देख लेता हूँ।
बहुत लोग जुड़े हुए हैं, निश्चित रूप से आपकी आपके भी कमेंट हम लेंगे। आनंद राज लिखते हैं कि बाढ़ की स्थिति बहुत ही भयावह होती है, सरकार को इस पर पहले से ध्यान देना चाहिए, लेकिन सरकार इस पर ध्यान देती है बाढ़ आने के बाद। शुक्रिया आनंद राज जी, शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। और भी लोग बहुत सारी प्रतिक्रिया लिख रहे हैं, लिखते जा रहे हैं, सबों को धन्यवाद भी। और ललन जी, अमित जी, सुबोध जी जुड़े हुए हैं, सुबोध जी ने भी बहुत अच्छा प्रतिक्रिया दिया है। और मैं एक तरफ से देखते जा रहा हूं, एक एक करके मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ते जा रहा हूं। यह जो एक मंच है जिस पर आपसे हम बातचीत करने के लिए आते हैं प्रत्येक दिन। भाई कन्हैया जी, जी बिल्कुल, कन्हैया जी बिल्कुल एक्टिव हैं और ANCHOR CHAT में निश्चित रूप से। चलिए अब देखते हैं एक एक करके। कैलाश चौधरी लिखते हैं कि आजकल बिहार में, आजकल कहीं भी बिहार में नौका दुर्घटना होता है तो हमारे गांव रामनगर के पास कोसी नदी में नौका दुर्घटना की याद ताजा हो जाती है। निश्चित रूप से 28 अप्रैल 2018 को हुई थी, जिसमें आठ मासूम बच्चे की डूबकर मौत हो गई थी। कैलाश चौधरी जी, कल अगर आप LIVE ANCHOR CHAT में आए होंगे तो निश्चित रूप से आपने देखा होगा कि हमने जो है नारायणपुर की कहानी को बताया था, वहां की व्यथा को बताया था। राहुल मालाकार लिखते हैं कि खरीक प्रखंड के बिस्पुरिया, पिपरपाती, सिंहकुंड, नवटोलिया मुख्य सड़क बहुत खराब है। जी बिल्कुल, ये बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है और निश्चित रूप से इस यहां जाने में बहुत ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। मनोज कुमार शर्मा लिखते हैं बोकारो स्टील सिटी झारखंड से देख रहे हैं। अरे वाह, शुक्रिया, धन्यवाद। और राजा बाबू लिखते हैं कि बाढ़ का पानी तो दूर की बात है, मील टोला के मुख्य रास्ते पर तो हमेशा बाढ़ रहता है। वो वर्षा का पानी है और इतना दूषित और गंदा पानी है। और जो है नीलेश कुमार लिखते हैं कि हमको लगता है कि रेलवे पुल और सड़क पुल दोनों कोसी के ही पानी पर। अच्छा, कुर्सेला वाला। और उसके बाद नीलेश कुमार लिखते हैं कि एनडीआरएफ और एसडीआरएफ भी जब होनी हो जाती है तब नजर आते हैं, सिर्फ मुद्दा खोजने के लिए। मैं इस पर कुछ नहीं बात करूंगा उनके कार्य पर, उन्हें जानकारी मिलती है तब वो आते हैं, वो ऐसे उन्हें क्या पता क्या कहां हो रहा है। और जो है सचिन जी लिखते हैं, आ, सर बिहार में नीतीश कुमार है तो लॉकडाउन है, रोजगार नहीं है। नीलेश जी लिखते हैं कि गोताखोर मेला सब में घाट पर नजर आते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन में पांच दिन। देखिए नीलेश जी, ये आपकी विचार है, मैं इसे इसलिए नहीं कहूंगा क्योंकि गोताखोर भी जो है वो जो है पूर्ण रूपेण नौकरी नहीं करते हैं, उन्हें भी आंशिक या जरूरत पर ही खोजा जाता है। तो जब जरूरत पर खोजा जाएगा तो स्थिति ऐसी ही रहेगी।
और नीलेश जी लिखते हैं कि बटनौगछिया में बाढ़ का पानी देख लिए हैं, वाह। और नीलेश जी लिखते हैं कि आज तो आपके बोलने का अंदाज अलग लग रहा है। नहीं, मेरा एक ही अंदाज है भाई। और दिव्य राज राजपूत लिखते हैं, good evening good evening. Sonu Kumar Chaudhary लिखते हैं कि बाढ़ का जो समस्या है वो नया नहीं है, धन्यवाद। लेकिन बाढ़ जो आते हैं नेता से लेकर अधिकारी तक सब पैसा खाने का जरिया बन गया है। बाढ़ आते ही नहीं कि नेता हवाई सर्वेक्षण करेंगे, सिर्फ बिहार का पैसा बड़ी मेहनत से कमाते हैं बिहार के जनता, लेकिन नेता सब पानी बहा देता है। बिहार पिछले हमेशा पीछे रहेगा। बाढ़ का समस्या का समाधान करना चाहिए निश्चित रूप से। बाढ़ एक बहुत बड़ी समस्या है सोनू कुमार चौधरी जी, और इसका समाधान होना बेहद ज्यादा जरूरी है। बहुत अच्छा चीज आपने लिखा है। पवन कुमार यादव लिखते हैं कि तेरे गिरने से तेरी हार नहीं, तू आदमी है अवतार नहीं, उठ चल फिर भाग क्योंकि ये जीवन संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। शुक्रिया। अब सुबोध जी लिखते हैं जय हो, जय बिहार, जय GS NEWS. आपकी भी जय, आप सभी पाठकों की जय, सबों को प्रणाम और सबों की जय। निश्चित रूप से बहुत सारे लोगों की बहुत सारी प्रतिक्रिया आ रही है, दे दनादन लिखते जा रहे हैं। सोनू कुमार शर्मा लिखते हैं वर्तमान सरकार गंगा सफाई के नाम पर जो योजना चला रही है, कब तक गंगा सफाई होगा? देखिए अब इसी की हम चर्चा करें। गंगा सफाई योजना चल रहा है, लेकिन सबसे दुखद है कि योजनाओं का जो कार्यकाल होता है ना, उससे कोई लेना देना नहीं होता है। ठेकेदार के पास, सबके पास अपना अपना कैसेट है, यानी सबके पास अपना अपना टॉपिक है, अपना अपना राग है, अपना अपना गीत है। जैसे ही आप पूछेंगे कि गाना शुरू हो जाएगा। और सबसे खराब स्थिति बिहार में है कि यहां ज्यादा दोषारोपण होता है। दोषारोपण समझते हैं, हमेशा एक दूसरे के सर पर फोड़ना। ठेकेदार अपने से ऊपर वाले को, उसके ऊपर वाला उसके ऊपर वाले को, यानी सबों के पास सिर्फ शिकायतें हैं, समाधान नहीं। सबके पास अपना अपना शिकायत है। पवन कुमार कहता है कि सर मैं बैसी जहांगीरपुर से हूं, बैसी जहांगीरपुर का स्थिति बद से बदतर हो गया है, क्योंकि हम लगातार चार साल से देखते आ रहे हैं कि जब जब इस गांव में बाढ़ कोसी नदी में कटाव आता है तब सरकार की नींद खुलती है और थोड़ा सा काम करवाकर छोड़ दिया जाता है। ऐसा क्यों होता है? बाढ़ आने से पहले सरकार क्यों नहीं सोचती, जबकि हम लोग जानते हैं कि बिहार के पिछड़ेपन का मुख्य कारण बाढ़ भी है निश्चित, और गांव का पिछड़ेपन का सिर्फ नेतागिरी है। ये जो गांव में नेता बनते हैं ना अपने आप को जनप्रतिनिधि, गांव का बेटा, गांव का लल्ला, क्या क्या बोलते हैं, जनसेवक, कर्तव्यनिष्ठ, समाज सेवी, इनका भी कारण है। ये आपकी बात पहुंचा ही नहीं पाते हैं जहां पहुंचना चाहिए। ये भी कारण है बदहाली में। सिर्फ नेता मंत्री नहीं है, आपके जो जनप्रतिनिधि हैं ना, वो भी इसके कारण है कि वो अपनी बातें कह ही नहीं पाते हैं, कहवा ही नहीं पाते हैं। क्या बात है, देखिए कुमार बीरबल जी ने सलाम वाला काम किया भाई। लिखते हैं कि मेरा नाम बीरबल कुमार, मोबाइल नंबर है आठ शून्य शून्य दो पांच शून्य नौ नौ पांच दो। अगर कोई आदमी को तालाब नदी में डूब जाए तो इसलिए फोन करें, ये गोताखोर है निश्चित रूप से। बहुत बहुत धन्यवाद कुमार बीरबल जी, शुक्रिया। रामनगर बिनटोली में मैं हम आठ आदमी को बचाए थे, वाह, गोताखोर एकदम लगातार। सतीश कुमार जी देखिए, उन्होंने ट्रेनर हैं, वो लिखते हैं double seven five nine eight nine five zero one seven, गोताखोर नाविक मास्टर ट्रेनर हूं। वाह, थोड़ा सा और लोगों को ट्रेनिंग भी दे दीजिए, जितने लोग नए लोग हैं ना, जिन्हें तैरना नहीं आता है और बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में है, तो इनका नंबर ले लीजिए सतीश कुमार जी का, जो कमेंट बॉक्स में लिखे हैं, और उनसे संपर्क कर लीजिए, थोड़ा सा ट्रेनिंग ले लीजिए ताकि लोगों की जान बचा सके। वाह, बहुत सारे लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है, दे दनादन दे दनादन। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगता है जब सब लोग लिखते हैं ना, और बहुत लोगों की बहुत सारी प्रतिक्रिया है। लिखिए बिल्कुल। तो निश्चित रूप से अपनी बातें भी निश्चित रूप से लिख डालिए बिना इंतजार किए। सोनी कुमार लिखते हैं good evening sir, good evening. Ranjeet Kumar Singh लिखते हैं thanks, thank you. इसके अलावा सचिन लिखते हैं कि सर बिहार में नीतीश कुमार हैं तो लॉकडाउन, देखिए लॉकडाउन लगाना नीतीश कुमार के लिए आवश्यकता नहीं, आवश्यक नहीं था, यहां के लोगों के लिए आवश्यक था। आप जान लीजिए कि एकदम सही समय पर निर्णय लिया गया लॉकडाउन का। मैं लॉकडाउन के खिलाफ बिल्कुल नहीं हूं, हां व्यवस्थाएं नहीं हो सकी यह अलग बात है। अगर लॉकडाउन नहीं होता ना तो बहुत बड़ा नुकसान सबों को झेलना पड़ता। शायद आपको भी पता है कि कितने लोगों की जान चलती। और एमडी मुजाहिद लिखते हैं गांव का नेता सब कमीशन खाने में रहता है सिर्फ सर। एमडी जफर अंसारी लिखते हैं कि आपके GS news सुपर डुपर है, thank you, heartiest thanks, आपकी दुआओं का असर है जफर अंसारी जी। शिव शंकर जी लिखते हैं मेरा आज नेट काम नहीं करा, कोई बात नहीं है, निश्चित रूप से जब कमेंट समय आए निश्चित रूप से लिखिए, आपसे भी तो बात करने के लिए आते हैं। और तो चलिए, सबसे पहले तो हमने बाढ़ के संबंधित आपसे बात किया कि बाढ़ में दो चीज के लिए तैयारी कर लीजिए। सबसे पहला तो तैयारी कर लीजिए कि अगर आप बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में हैं तो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र के लोगों को कैसे बचाया जाए, और इसके अलावा अगर आप बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में नहीं हैं तो बाढ़ग्रस्त लोगों को कैसे सुविधा दी जाए, कैसे उनकी समस्याओं का कुछ निदान आप कर सकेंगे। कम से कम भोजन रूपी अगर सूखा सामान भी बहुत लोग जो डोनेट करते हैं, देते हैं, तो निश्चित रूप से मदद करते हैं, तो वो आपका सलाम योग्य है। निश्चित रूप से सबों को आप मदद करें। और आपके भी कोई विचार हैं तो लिखिए, लिखिए हमारे कमेंट बॉक्स में। हम निश्चित रूप से आपसे बात करने के लिए आते हैं, तो निश्चित रूप से आपसे बात ही करेंगे। सत्यम पोदार लिखते हैं, आज आपकी वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छी है सर। अरे thank you, शुक्रिया भाई। और बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, सभी लोग लिखते जा रहे हैं। लिखिए भाई, बाढ़ का मुद्दा है और बरसात के गंदा पानी का मुद्दा है कि बाढ़ आ रहा है और उस बरसात का गंदा पानी भी उसी बाढ़ में के पानी में मिल जाएगा और शुरू हो जाएगा महामारी। क्यों, सही कह रहा हूं ना, लग रहा है ना? तो आप भी बताइए क्या किया जाए, क्या प्लान होना चाहिए। आप भी इसमें सहयोग कीजिए, आप भी खुलकर लिखिए। चलिए, अमित झा जी का कमेंट आ चुका है, बहुत जबरदस्त लिखते हैं अमित झा जी, बहुत एकदम फैन है वो ANCHOR CHAT के। लिखते हैं कि सरकार पर लोग गुस्सा क्यों करते हैं, सरकार तो डूबने पर भी चार लाख देती है। अरे वाह, भीगने पर अनाज पर दोष मत दीजिए, मुर्गा दारू पीकर वोट दीजिए, दोष मत दीजिए। देखिए, उनका कहना सीधा है कि अगर आप कुछ प्राप्त करके देते हैं ना, तब किसी को दोष मत दीजिए। अमित झा जी का कहना है कि जिस समय वोट दे रहे थे उस समय आपने बाढ़ का चर्चा किया था क्या, तो बाद में क्यों कर रहे हैं? तो आइए ANCHOR CHAT में बात कीजिए ना। नीरज राजीव टॉप फैन हैं, जुड़ चुके हैं, लिखते हैं नमस्कार नमस्कार। बहुत लोग लिखते जा रहे हैं, शुक्रिया सबों को धन्यवाद। जरा बताइएगा कि बाढ़ को लेकर क्या क्या रणनीति है आपके पास। बहुत लोग लिखते जा रहे हैं, जरा लिखिए आप भी, आपको क्या लग रहा है कि बाढ़ पर क्या प्लान होना चाहिए। निश्चित रूप से जो अभी वर्तमान स्थिति है, आपको भी बोलना बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको भी खुलकर बोलने की जरूरत है। आप अभी नहीं बोलेंगे, अभी नहीं लिखेंगे तो कब बोलेंगे? आप कब बोलेंगे, कब वो समय आएगा? हाँ, ये सबसे एमडी मुजाहिद लिखते हैं सर इस बार पंचायत चुनाव कब होगा? यही तो है, कि गरीबों के थाली में भी अनाज आ गया, गरीबों के भी घर में अनाज आ गया, लगता है कि इस बार पंचायत का चुनाव आ गया। निश्चित रूप से बहुत लोग तैयारी में। रितेश कुमार जी टॉप फैन लिखते हैं, प्रणाम प्रणाम। और बिगुल तो अब बजने को तैयार ही है, सरकारी नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन लगभग एक जो है एक तैयारी की जा रही है और उसी पर डेट को वायरल किया गया है। कुछ प्रतिक्रिया है आपके पास या हम ही अब आगे चलें? शायद नहीं होगा। अब सब लोग को लग रहा है कि बस दोष दे दीजिए, खत्म कीजिए। चलिए, अब सबसे पहले, सबसे पहला तो जिस तरह से मैंने आपको कहा कि बाढ़ से बचाव के लिए आप अपने आप को पहले तैयार कर लें, दूसरा आपके अपने परिवार और मवेशी जो इसे आप साथ रखते हैं उसे तैयार कर लें, तीसरा जो दूसरा और तीसरे लोग वैसे जो इसमें क्षेत्र में हैं और आप बाढ़ग्रस्त में नहीं हैं तो आप जिस तरह से लोगों की मदद कर सकेंगे उसके लिए तैयार हो जाइए। और चौथा और एक बेहद महत्वपूर्ण कि महामारी की प्रबल संभावना है भैया, महामारी के बहुत संभावना छौ। कहने की देखो, पहिने तो रहे माटी के खद्दा सब, मतलब माटी वाला खद्दा सब रहे जकरा रोड बना देलकै सीमेंटिया, तो उ खद्दा सब में पानी जाए रहे, सूखे भी रहे धूप में। आब तो हर जगह भए गेलै पक्की पक्की रोड, तो बरसों के पानी फंसबे न करता है। आ जब अब बाढ़ अयतौ तो इकट्ठे रोड पर सब पानी गाँव ला गाँवे जला मग्न। ओकरा बाद तब पता चलता आइ फलना जगह के रोड टूटलै, काल काल सुनबो वहाँ रोड टूटलै, आइ है पुल टूटलै, आइ बमरा टूटलै, आइ फलना टूटलै, आइ ढेकाना टूटलै, रोजे यहाँ होते। आइ है बांध पर खतरा, काल हौ बांध पर खतरा, खतरे खतरा। हाँ तो शुरू भए जेतै फेरू। तऽ एक एहिमे इहो छै कि जहाँ पानी फसलो छै आ ओ पानी एकदम गंदा सड़ी के बदबूदार रोडो पर के छिकै, जही ना बाढ़ अयतै बस वही पानी मिली जेतै आ ओ पानी बना देतै, लोग की बना देतै एकदम ओ भए जेतौ एकदम महामारी का समय है। उसके बाद महामारी शुरू, उसके बाद हैजा कोलरा ये सब शुरू, डेंगू शुरू। नहीं, सत्यम पोदार लिखते हैं कि सरकार मौन है। होटल, अच्छा मॉल होटल ईटीसी खोलने का टाइम टेबल तो दे दिया, स्कूल कोचिंग कब खुलेगा क्या ये जानकारी है? जी बिल्कुल जानकारी है कि ग्यारहवीं से बारहवीं तक की जो कक्षा है वो बारह तारीख से चलेगी। हालांकि इसके बारे में सात तारीख का ही नोटिफिकेशन जारी हो गया है कि सात से भी चल सकता है, लेकिन बारह तारीख से ग्यारहवीं और बारहवीं के स्कूल खुलेंगे, कोचिंग नहीं। जरा ध्यान रखिएगा, कोचिंग का लेटर में चर्चा नहीं है, स्कूलों का चर्चा है ग्यारहवीं और बारहवीं का।
जिसके बारे में है कि सात तारीख से सब कुछ खुलेंगे और अभी लेटर जारी हुआ है कि बारह तारीख से पाँच दिन के लिए लिया गया है कि सब कुछ तैयारी कर लें, इसके बाद बारह से चलाएँ। कोचिंग का आदेश नहीं है, आप निश्चित रूप से जान लें, कहीं भी लेटर में कोचिंग का कोई शब्द चर्चा नहीं है, सिर्फ़ स्कूलों को दिया गया है, शिक्षण संस्थानों को, प्रशिक्षण केंद्रों को। चलिए। सचिन लिखते हैं कि कोरोना फिर आएगा सर। देखिए, भगवान ना करे आए, लेकिन जिस तरह की स्थिति है सचिन जी, और लोग जितने आपके, आपको मालूम ही है कि कितने लोग यहाँ के लोग जागरूक रहते हैं, आपको तो पता ही है, तो स्थिति कुछ भी हो सकती है। एमडी साहबुद्दीन राज लिखते हैं कि वैसी इस बार बच जाएगा, लेकिन अगले साल नहीं। चलिए, पहले इस साल तो बचने दीजिए। और सतीश कुमार लिखते हैं, हम लोगों को भी न्यूज़ में आपदा के बारे में जानकारी दिया जाए, जो हमारे पास उपलब्ध रहेगी निश्चित रूप से देंगे। आप सतीश कुमार जी गोताखोर हैं, आप ट्रेनर हैं, आप निश्चित रूप से जुड़िए, निश्चित रूप से देंगे। सुशील गुप्ता लिखते हैं, राशन कार्ड में नाम जोड़े भैया है, जे जे दिन राशन कार्ड के चर्चा हुआ वही दिन करो। आज बाढ़ पानी का चर्चा है। और एमडी ज़फ़र अंसारी लिखते हैं कि इस बार बाढ़ भी आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पाप ज़्यादा हो गया है नौगछिया में। और उसके बाद अमित झा लिखते हैं, ब्लीचिंग पाउडर का टेंडर होगा। हाँ, ब्लीचिंग पाउडर के बारे में आपको हम कहानी सुनाएँगे। ब्लीचिंग पाउडर में जो है उसमें टैक्स नहीं लगता है, निःशुल्क मिलता है, उसे लाकर सिर्फ़ बांटने में ही खर्च सरकारी द्वारा, सरकार द्वारा किया जाता है और उसके बारे में निर्देश जारी किया जाता है कि इसका छिड़काव किया जाए। शिवशंकर जी लिखते हैं कि Barunbabul भाई, मकनपुर मुढ़ी मिल के पास चार महीने से डूबी गेला रोड कहिया पूरा शक्कर सलाय बढ़ते। <laughs> देखिए, वो आपदा के समय जो चूड़ा शक्कर सब सलाह दिया जाता है, उसे आप मज़ाक के तौर पर हंस दिए, हम भी आप भी हंस दीजिए कि मुस्कुराहट, लेकिन सच पूछिए तो वो बहुत ही खराब समय होता है, बहुत दिक्कतमय समय होता है। और जहाँ बरसात का पानी है वहाँ सरकार देने के लिए तैयार नहीं है। मकनपुर में बरसात का पानी है और वहाँ के लोगों को इस पर सजग होना पड़ेगा, तभी वो ठीक हो पाएगा। सतीश का, सतीश कुमार कहते हैं अभी तक बाढ़ का ड्यूटी नहीं दिया। यही तो सबसे दुखद है कि बाढ़ आने को तैयार है, लेकिन अभी तक बाढ़ का ड्यूटी नहीं दिया गया है। जब हो जाएगा तब। एमडी मुजाहिद लिखते हैं, सर हमरे यहाँ प्रधानमंत्री आवास योजना में बढ़िया नेता सब गरीबों से कमीशन लेता है। अभी हम इस पर चर्चा नहीं करेंगे, अभी हमारे पास बाढ़ का चर्चा है।
निश्चित रूप से आ जाएगा। अभी ब्लीचिंग पाउडर नहीं मिला है, स्थानीय प्रशासन को नहीं मिला है। स्थानीय प्रशासन को मिलने के बाद ही उसका छिड़काव किया जाएगा। ब्लीचिंग पाउडर का यहां निर्माण नहीं होता है। गौरव कुमार लिखते हैं, नमस्कार सर, हम एडिफिक एडिफिकेशन, अच्छा गौरव कुमार जी किसी कोचिंग क्लास के बारे में बात करें, वहां से हम लाइव देख रहे हैं, लाइव लाजवाब होता है। शुक्रिया, धन्यवाद गौरव जी, शुक्रिया। आप क्लासेस से देख रहे हैं, लेकिन वर्तमान में जो सरकारी आदेश है इसका निश्चित रूप से पालन करेंगे, नियमों का उल्लंघन नहीं करेंगे, अन्यथा आप पकड़े जाने पर आप पर कार्रवाई की जाएगी। खास करके कोचिंग और स्कूल के संस्थान के संचालक से मेरा निवेदन है कि सरकारी गाइडलाइन का पालन कीजिए और लोगों को भी, दूसरों को भी प्रेरित प्रेरणा दें कि वो भी गाइडलाइन का पालन करें। अगर सरकारी गाइडलाइन का पालन नहीं करते तो इतना जल्दी कोरोना यहां से नहीं जाता। तो आपके मन में क्या विचार था, आपने भी लिखा और निश्चित रूप से आपसे बातचीत हो रही है। जितने लोग भी जुड़े हुए हैं सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। और एक चीज विशेष कहूंगा, आज गप करने के लिए आया था, गप करके जा रहा हूं, लेकिन कल गेस्ट को भी लेकर आऊंगा, किसी न किसी दिन गेस्ट भी आएंगे, उनसे भी बातचीत करेंगे। और जिस दिन अकेले आए ना, उस दिन आप आइए महाराज, आप ही से तो गप करने के लिए आते हैं। और व्हाट्सएप पर अगर जुड़ना चाहते हैं तो संतानवे जीरो अंठानवे चौरानवे एक सौ चौरानवे हमारा नंबर है। और यूट्यूब पर GS news सर्च कर लीजिए, आ जाएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर जीएस पेज को लाइक कर लीजिए, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा जैसे लाइव होंगे। तो आज अब लगातार बोलते ही जा रहे हैं, आपसे बतियाते जा रहे हैं। आज दीजिए Barunbabul को इजाजत। सभी लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाढ़ को लेकर सजग रहिए, अपनी मदद तो अपने परिवार के लोगों की मदद जरूर कीजिए और दूसरों की मदद के लिए भी आप तैयार रहिए, क्योंकि इस पर समय है, कब किसका काम बदल जाए कोई नहीं जानता है। बाढ़ आने को तैयार, बाढ़ आने को तैयार है, बस उसको लेकर तैयारी जरूर शुरू कर दीजिए। आज आपने LIVE ANCHOR CHAT में जितने लोग भी जुड़े हुए हैं सबों का हार्दिक आभार, धन्यवाद। जितने लोग भी जुड़े रहे सबों को शुक्रिया, धन्यवाद, thank you.